हाय, सो आज है engineering counselling day number 26। Discuss करेंगे डाउट्स जो हमें व्हाट्सएप और टेलीग्राम पर बल्क में पूछे गए थे, मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चंस। चलिए स्टार्ट करते हैं। सर मैं माइनॉरिटी से हूँ, मैं फॉर्म कैसे भरूँ? सर मैं ई डब्ल्यू एस से बिलोंग करता हूँ, फॉर्म भी कैसे भरूँ? सर मैं तो ऑल इंडिया कैंडिडेट हूँ, मैंने M H T C E T दिया ही नहीं है, फॉर्म कैसे भरूँ, क्या सिलेक्ट करूँ? तो आप लोगों को जो सिलेक्ट करना था आप लोग रजिस्ट्रेशन फॉर्म में सिलेक्ट कर चुके हो। M H T C E T वालों को पता है कि आप कौन से डोमेन से, कौन से कैटेगरी से, कौन से कास्ट से आप बिलोंग करते हो, तभी तो आपके रैंक बने थे, है ना, तभी तो आपकी फाइनल मेरिट लिस्ट रिलीज हुई। तो अभी आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, आपको सिर्फ और सिर्फ जैसे सारी दुनिया के लोग अपने कॉलेज सिलेक्ट कर रहे हैं आपको भी सिलेक्ट करना है। इस वीडियो में मैंने आपको बताया था वन जीरो का मतलब होता है नॉर्मल कॉलेज की बैच नंबर वन, टी का मतलब होता है T F W S, two zero का मतलब होता है उसी कॉलेज की शिफ्ट टू। एग्जाम्पल तौर पे कई कॉलेजेस होते हैं जो एक ही कोर्स मॉर्निंग शिफ्ट में अलग से देते हैं और इवनिंग या आफ्टरनून शिफ्ट में अलग से देते हैं। तो टू जीरो का मतलब है उसी कॉलेज में सी एस की सेकंड शिफ्ट, वन जीरो का मतलब है उसी कॉलेज में पहली शिफ्ट। तो वन जीरो के अंदर सब आ गया, जनरल आ गया, E B C, sorry E B C बोल रहा हूँ, ई डब्ल्यू एस, आपका एस सी, एस टी, सब कास्ट, सब कैटेगरीज वन जीरो के अंदर आ गई। टी के अंदर सिर्फ आता है टी एफ डब्ल्यू एस, वहाँ पे टी एफ डब्ल्यू एस छोड़ के सारी कैटेगरीज आ गई। तो तभी तो मैंने कहा था जब आप फॉर्म भर देंगे तो आपको खुद से दिखाएगा। देखो यहाँ पर दिखा रहा है S L, H U, O H U, right, home university से हो, स्टेट वाला लगेगा, क्या लगेगा। तो बेसिकली ये आपके हाथ में नहीं है। आप लोगों ने डाला क्या इधर कि वी जी टी आई में मुझे एस एल चाहिए या थदोमल में मुझे ओ एच यू चाहिए? नहीं, नहीं, ये डेटा सी ई टी के पास है, वो लोग खुद से करेंगे, ए आई खुद से चीज़ें सॉर्ट करेगा। आपको कोई एक्स्ट्रा एज सच कोई चीज़ यूज़ नहीं करनी है इनको सॉर्ट आउट कराने में। तो ये हो जाता है पहले क्वेश्चन का आंसर। कैप वन में, CAP ROUND वन में लिस्ट नहीं लगा तो कैप टू में लिस्ट चेंज कर सकते हैं क्या? सो कैप वन में अगर आपका लिस्ट नहीं लगा तो कैप टू में आप अलग से वापस से फॉर्म भरोगे, जो आपकी मर्जी है, जैसा भरना चाहो भर सकते हो, कोई भी आपको मना नहीं करेगा कि ये नहीं डालो वो नहीं डालो, जैसा चाहो भर सकते हो, बट ऑब्वियसली अवेयरनेस से और स्ट्रेटेजी लगा के डालना है फॉर्म, ये बात तो श्योर है। काफ़ी लोग कमेंट्स कर रहे थे सर कैप वन में अगर ऐसा नहीं हुआ तो क्या हम कैप टू खेल सकते हैं क्या? <laughs> कैप CAP ROUND टू खेल सकते हैं? तो क्या मैं बता दूं ये कोई खेल नहीं चल रहा है, <laughs> स्पोर्ट्स कंपटीशन नहीं है कि C P L, C E T premier league, okay, ये राउंड्स हैं, राउंड्स पार्टिसिपेट इधर वो <laughs> खेल रहे हैं, मतलब कैसे कमेंट किया मुझे समझ में नहीं आ रहा है अभी तक। ओके चलिए <laughs> इधर गेम चल रहा है कोई <laughs> इधर क्या मेरा स्कोर ट्वेंटी सिक्स लग रहा है, गेम चालू है हमारा कोई। ओके सो एक दो कमेंट थी सर CAP ROUND टू में खेल सकता हूँ क्या मैं, और जेन्युइन थी कमेंट, कमेंट सीरियस थी, मस्ती वाली नहीं थी। चलिए, विल जेई की मार्क्स मेरी इफेक्ट करेंगे? सर मेरा जेई में इतना परसेंटाइल आया है, मेरा मार्क्स में इफेक्ट, परसेंटाइल में इफेक्ट पड़ेगा? नहीं पड़ेगा। ओके नहीं पड़ेगा, मैंने आपको क्लियरली बताया था। एआई क्या देखेगा, VJTI college. AI देखेगा क्या जे डबल ई में जितना परसेंटाइल आया है इसका, उसके बेसिस पे उसको मिल सकता है कॉलेज? नहीं। सीईटी के बेसिस पे मिल सकता है? नहीं। चलो सेकंड कॉलेज को देखते हैं। क्या सेकंड कॉलेज वापस जेई के बेसिस पे मिल सकता है? नहीं। सेकंड कॉलेज जेईटी के बेसिस पे मिल सकता है? हाँ, चलो दे दो। ओके, तो एआई नाराज नहीं हो जाएगा कि अरे जेई में इसका फोर्टी आया है, नहीं देने का है इसको, नहीं देने का है। ओके, ऐसा नहीं होगा। <laughs> एआई है, एआई वो yes no yes no check करेगा तो फर्क नहीं पड़ेगा आपका निन्यानवे बार भी भले येस हो, समझो वन परसेंटाइल आया है फिर भी आप दे रहे हो अटेम्प्ट, मतलब आप कर रहे हो कि सीईटी और जेई दोनों के बेसिस पे मिले तो भी आपको कुछ ऐसा नहीं है, ड्रॉबैक कोई भी नहीं है। तो यहाँ पर आंसर आ जाता है आपका नो। सर मैंने इंस्टीट्यूट में एडमिशन ले लिया है, कैप प्रोसेस में मुझे अभी लेना है, क्या करूँ, वहाँ पर फीस भर दी है या एक्सेट्रा सब चीज़ें। तो इंस्टीट्यूट में अगर आपने एडमिशन ले लिया है, CAP ROUND से भी आप एडमिशन ले सकते हो। बात यहाँ पर आएगी रिफंड की। अब रिफंड का लॉजिक हर इंस्टीट्यूट का अलग रहता है। कोई इंस्टीट्यूट बोलेंगे हज़ार रुपया सिर्फ कटेगा, बाकी फीस रिफंड। कोई इंस्टीट्यूट बोलेगा कि ये रेंज तक काटा तो टेन परसेंट फीस कटेगी एंड वगैरह वगैरह। तो वो पर्सनल इंस्टीट्यूट वालों से पूछो कि आपका रिफंड क्राइटेरिया यहाँ पर कैसा है। फ्रीज वर्सेस बेटरमेंट, फ्लोट क्या है, फ्रीज क्या है, ऑटो फ्रीज not freeze क्या है, इस पर बाद में वीडियो आएगी, अभी इतनी ज़रूरत नहीं है इस वीडियो की। फिर भी आपको मैं बता दूं कि अगर आपको फर्स्ट कॉलेज लग गया, जो आपने पहला कॉलेज डाला है, अगर आपको पहला पहला कॉलेज लग गया तो आप सीधा CAP ROUND के प्रोसेस से बाहर हो जाएंगे। ओके, सीधा CAP ROUND के प्रोसेस से आप बाहर हो जाएंगे, ये चीज़ आप ध्यान में रखिए। फर्स्ट कॉलेज अगर आपने, जो आपने फर्स्ट कॉलेज डाला है और वही लग गया तो आपको फ्रीज वीज ऑप्शन पूछा नहीं जाएगा, वो फ्रीज ऑटो फ्रीज हो जाएगा, आप, आपको लेना ही है, नहीं लिया सीधा CAP ROUND के बाहर। ओके, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है, फर्स्ट कॉलेज आप डाल रहे हो कि मुझे ये पहले प्रेफरेंस चाहिए, मिल गया प्रेफरेंस तो आप चेंज नहीं कर सकते हो, है ना। तो यहाँ पर तो सीधा लॉजिक, सीधी बात, नो बकवास, CAP ROUND के बाहर हो जाओगे। तो बेटरमेंट क्या होता है? बेटरमेंट का मतलब होता है कि जो मुझे फर्स्ट राउंड में मिला, इस पे अलग से वीडियो आएगी दस मिनट की, अभी शॉर्ट में इतना सब कुछ नहीं बता सकते, बट बेटरमेंट का मतलब है कि मुझे फर्स्ट फर्स्ट राउंड में ये कॉलेज मिला, यार ये मिला है तो ठीक है, बट काश सेकंड में कुछ अच्छा मिल जाता है, तो आप फर्स्ट राउंड की सीट उस कॉलेज में हज़ार रुपया देके रिजर्व कर सकते हो। Then CAP ROUND टू में आप वापस अप्लाई कर सकते हो कि बेटर कॉलेज मिलता है क्या। तो फर्स्ट कॉलेज की सीट भी आपके हाथ में रहेगी, सेकंड कॉलेज के लिए भी आप अप्लाई कर सकते हो। That is the concept of betterment. और फ्रीज का मतलब बस फ्रीज कर दिया, मुझे यही एडमिशन चाहिए, मुझे यही सब प्रोसेस चाहिए, that is freeze. 99 college डाले हैं तो चलेगा क्या? नहीं चलेगा।
अगर आपका परसेंटाइल आया है 70 percentile, 60 percentile, 40 percentile, 30 percentile, तो आपको 300 के 300 कॉलेज डालनी है। और कॉलेज ऐसे ही नहीं डालना है। अभी जिन लोगों का 70 परसेंटाइल आया है वो लोग COEP डाल क्यों रहे हैं? आप लोगों का अगर 70 परसेंटाइल आया है तो आप लोग मैक्सिमम प्लस माइनस टेन का खेल खेलो। प्लस माइनस माइनस में तो आप जितना चाहो लो, बट आप लोग स्टार्ट करो कट ऑफ 80 परसेंटाइल वाले कॉलेजेस से। जहाँ पे 80 परसेंटाइल है वहाँ से स्टार्ट करो, फिर 70 पे आओ, फिर 60 पे जाओ, फिर 50 पे जाओ। 300 कॉलेजेस दिए हैं, 300 कॉलेजेस जितना मैक्सिमम भर सकते हो भरो, क्योंकि फिर ऐसा टाइम पास होता रहेगा। कैप वन में नहीं मिला, फिर कैप टू में वापस स्ट्रेस में आओगे, अरे सर कैप टू में भी ध्यान नहीं गया, फिर वापस कैप थ्री, फालतू में आप इतना ज़्यादा खुद के ऊपर स्ट्रेस डालोगे। एक ही बार में कॉलेजेस आप भर दो अच्छे से, और अगर परसेंटाइल जो भी है उसके ऊपर plus ten percentile safer side खेल के चलो। ऐसा नहीं कि 80 आया है तो 82 से स्टार्ट किया, आप 90 से स्टार्ट करो, ओके, 90 से स्टार्ट करो, पता नहीं है कभी भी कुछ भी हो सकता है, बट कॉलेजेस आपको भर भर के डालने हैं। कमेंट्स में मैंने देखा एक दो कमेंट थी, जयेश, मैं जानता हूँ जयेश को मैं, ओके <laughs> जयेश ने कमेंट किया था, सर सोच रहा हूँ छः ही कॉलेज डालूँ। वाह <laughs> अगर छः में नहीं लिखा सीधा CAP ROUND के बाहर हो जाओगे, CAP ROUND वन के बाहर हो जाओगे मतलब, ओके, फिर टू में आपको वापस करना पड़ेगा। सो क्यों मतलब अनवांटेड रिस्क ले रहे हो। रिजर्वेशन का कोड क्या है अभी अभी बता दिया, कोई कोड नहीं है, वही वन जीरो के अंदर आप लोग सब काउंट हो जाते हो। Last time to submit form, so देखो पिछले साल जैसे भी प्रोसेस होता है, पिछले साल हमेशा 12 बजे तक का टाइम मिलता है, बट इस साल कुछ मेंशन ही नहीं किया है, सिर्फ बोल दिया है 15 तारीख को भर दो। उसमें भी एक दो व्हाट्सएप चैट्स मैंने खोल के देखी तो उन लोगों को तो आया है कि आ, मैंने व्हाट्सएप चैट्स खोली तो उन लोगों को तो आया है कि 15 के पहले भर दो, ओके, टेक्स्ट मैसेज काफ़ी लोगों को ऐसा भी गया है। सो यूजुअली क्या होता है, यूजुअली तो चलता है, बट स्टिल मैं बोलूँगा अब भी ज़्यादा डिले मत करो, दो दिन का समय हो गया है, अब एज सुन एज पॉसिबल आप इसको भर दो, ठीक है, क्योंकि सीईटी का ये बहुत गलत है, आप टाइम तो बताओ। अब टाइम अगर नहीं बता रहे हैं तो फिर हम लोग इलेवन बज के फिफ्टी नाइन रात के कंसीडर कर सकते हैं, यानी जब कांटे में सोलहवीं तारीख नहीं आती है तब तक हम कंसीडर करके यहाँ पे चल सकते हैं। एक दो जन को मैसेज आया था, उन्होंने भेजा मुझे, तो जस्ट मैं वही यहाँ पे शोकेस करने का सोच रहा। सर Engineering में अभी हमको टेंशन चालू हो गया है, तो क्या आपके सेशंस रिकॉर्डेड फॉर्म में मिलेंगे? Engineering में कभी भी टाइम मैच नहीं होता है, सो जो भी कोर्सेज जो भी बैचेस मेरी चल रही हैं आपको रिकॉर्डिंग्स आपके साथ रहेंगी जब तक आपका एग्ज़ाम ख़त्म नहीं होता है, और रिकॉर्डिंग इतनी हाई इंटेंसिटी की होंगी आप सोच भी नहीं सकते हो, ठीक है। फर्दर मोर जो भी लाइव सेशंस अभी तक मैंने लाइव प्रॉपर वे में स्टार्ट नहीं किए हैं, सो वो अभी ही होंगे अलॉटमेंट के बाद। So yes, RG lectures app के ऊपर आप अभी भी एनरोल कर सकते हो, देर नहीं हुआ है, कभी भी कर सकते हो, ओके। सिर्फ प्राइस बढ़ता है क्योंकि फिर अलग अलग बैचेस हमारी लॉन्च होती है, फेज टू एंड सो ऑन। अभी तक फेज वन चल रहा है, सब कुछ सेम प्राइस में। सर टेक्निकल ग्लिच हो रहा है, खुद ही लॉग आउट हो जा रहा है बार बार, मैं कॉलेजेस सिलेक्ट तो कर रहा हूँ बट आगे सेव नहीं कर पा रहा हूँ। सो सीईटी की वेबसाइट है, बीस तीस कॉलेज सिलेक्ट करो, आगे जाओ, सेव करो, प्रेफरेंस डालो, पीछे आओ। बीस तीस कॉलेज सिलेक्ट करो, आगे जाओ, प्रेफरेंस सिलेक्ट करो, पीछे आओ। सीधा सौ कॉलेजेस सिलेक्ट करके आगे जाओगे, वो सीधा पेज के कोड ही फट जाएँगे, वो सीधा लॉग आउट कर देगा आपको। और एक पर्टिकुलर टाइम लिमिट होती है, आप पंद्रह मिनट एक ही पेज पे रहोगे और कुछ सोच रहे हो, वो सीधा बाहर कर देगा पेज, ठीक है। सो बेसिकली यही है। और बाकी तो हमने रिप्लाई दिया है काफ़ी लोगों को। देखो अभी एक बज के चालीस मिनट, अभी जो समय हुआ है सुबह के पाँच बज के छः मिनट हुए हैं। सो कुछ बहुत जनों को रिप्लाई दिया है। ओके, सो देखो बहुत जनों को रिप्लाई दिया गया है, बट स्टिल मैसेजेस मैसेजेस <laughs> बहुत ज़्यादा मात्रा में हैं और ये डिसीजंस बहुत ज़्यादा क्रूशियल होते हैं, राइट। बहुत सारे डिसीजन क्रूशियल होते हैं, बट देखो रिप्लाई देते हैं हम। देखो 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 ट्यूसडे मंडे दिए हैं रिप्लाई। ओके, सो ऐसा मत सोचना रिप्लाई नहीं आता है, कोशिश तो करते हैं बट स्टिल, ठीक है। चलिए, so wish you the best. यही था हमारा सारा का सारा आज का दिन। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और चिंता मत लीजिए, जब तक आप कॉलेज में जाते नहीं हैं तब तक ये सीरीज हमारी चलती रहेगी। ऑल the best. And सारी डिस्क्रिप्शन कोर्स रिलेटेड, सारी डिटेल्स कोर्स रिलेटेड डिस्क्रिप्शन में है। Wish you the best.